क्या अब भी ये बर्दाश्त करने लायक है कि किसान आंदोलन के नाम पर खालिस्तानी आतंकवादियों ने लाल किले पर तिरंगे की जगह पीला झंडा लगा दिया और इस दृश्य को पाकिस्तान ट्वीट करके ऐतिहासिक पल बता रहा है? मतलब अब क्या जब ये आतंकवादी घरों में घुस के मारकाट शुरू कर देंगे तब इन पर कोई एक्शन लिया जाएगा? क्या इसी दिन के लिए दो महीने से बिरयानी और बादाम वाले दूध पिए जा रहे थे ताकि 26 जनवरी को दिल्ली में अपना शक्ति प्रदर्शन कर सके ये? क्या इसी दिन के इंतजार में महीनों से बॉर्डर पर डेरा जमाए बैठे थे ये किसानों के भेष में आतंकवादी? पुलिस बैरक को ट्रैक्टर से उड़ाकर ये दिल्ली में घुसते हैं और जगह-जगह तोड़-फोड़ आगजनी शुरू कर देते हैं। ट्रैक्टरों से डीटीएस बस को टक्कर मार मार कर सड़क से हटा दिया जा रहा है। क्या अरविंद केजरीवाल जवाब देंगे कि ये जो डीटीएस की बसें इन दंगों में तोड़ी जा रही हैं, ये कौन तोड़ रहे हैं? क्या ये किसान हैं? और इन्हीं का साथ देने के लिए आप उतावले थे मिस्टर केजरीवाल? ये जो बसों का नुकसान आपके कारण, आपके शह देने के कारण हो रहा है, ये हमारी यानी जनता के गाढ़े कमाई से दिए गए टैक्स के पैसों से आता था और आपके राजनीति चमकाने के मकसद के लिए इन पैसों को आप बर्बाद कर रहे हैं और दिल्ली को खौफ के साए में डाल रहे हैं। शायद ये पहला ऐसा सीएम होगा जिसने एक साल के अंदर दो बार दिल्ली को जलने दिया, वो भी तब जब उस एक साल में दस महीने किसी को सड़क पर निकलने की आजादी नहीं थी, तब ये हाल है। और कहीं कोरोना ना होता तो ये साहब अब तक दिल्ली को पूरी तरह से स्वाहा करवा चुके होते। रेड लाइट्स के खंबे उखड़ रहे हैं, तलवार लेकर पुलिस वालों को खदेड़ा जा रहा है। अब सामने क्यों नहीं आ रहे योगेंद्र यादव और टिकैत, जो अपनी राजनीति चमकाने के चक्कर में पूरे दिल्ली को सुलगा चुके हैं? अब इसी के बाद अगर इन पर लठ पेलम शुरू कर दिया जाए तो ये फोटो खींच के वीडियो बना के विक्टिम कार्ड खेलना शुरू कर देंगे और पानी पी पी कर सरकार को कोसना शुरू कर देंगे कि देखो ये क्या किया हमारे साथ। और इन आतंकवादियों के सपोर्ट के लिए दलाल मीडिया के लोग तो हमेशा तैयार रहते ही हैं। याद है ना आपको, जब एक पुलिस वाले ने केवल हवा में डंडा लहराया था और उसे एक फोटो को लेकर इन दलाल मीडिया ने कैसे कहानी बनाकर अन्नदाता का तमगा लगाकर लोगों से इनके लिए खूब सिंपैथी बटोरी थी। लेकिन क्या यह सच था? अब तुम पूरी दिल्ली पर कब्जा करके बैठ जाओ, लोगों का आना जाना तक बंद करवा दो और तुम्हें कोई कुछ कहे भी ना, ये तो नहीं हो सकता ना। हालांकि दो महीनों से यह सब हुआ भी है, लेकिन अब बहुत हुआ। अब योगेंद्र यादव जो नकली किसानों का मसीहा बन बैठा है, टिकैत ही नहीं बल्कि उन सब पर कार्यवाही हो जिन लोगों ने किसान किसान करके इन आतंकियों का हौसला बढ़ा रखा था। कहां गए वो दो कौड़ी का नचनिया Diljit Doshanjh, जिसने इनके इस आंदोलन को एक करोड़ रुपए देकर सपोर्ट किया था और उन्हीं एक करोड़ रुपए का इस्तेमाल ट्रैक्टर लेकर तोड़-फोड़ और दंगों में किया गया।
इस दो कौड़ी के भांड Diljit Doshanjh को हमने पैसे दिए, ये जो एक करोड़ इसने दंगे के लिए दिए थे ये हमारे पैसे थे, और देखो इस नचनिए ने हमसे कमाए पैसों को हमारे ही देश को नुकसान पहुंचाने में लगा दिया। कहां गई वो सुअर भास्कर जो हर उस दंगे का हिस्सा होती है जो देश में सरकार के खिलाफ होता है, और इसके बावजूद कैसे इस नागिन को खुला छोड़ा जा रहा है, जबकि पिछले साल दिल्ली में हुए दंगों में इसकी कई वीडियोस और ट्वीट्स वायरल हुए थे जिसमें ये सबको सड़क पर इकट्ठा होने के लिए कह रही थी। सबसे बड़ी लानत पता है किस पर है? आप पर और हम पर, जिन्हें यह लगता है कि Diljit Doshanjh, जिशान अयूब और सुअर भास्कर जैसे लोग देश में जहर की तरह काम कर रहे हैं और उसके बावजूद हम अपने पैसे खर्च करके इनकी जेबें भर रहे हैं ताकि ये उन पैसों का इस्तेमाल इसी तरह के दंगे करवाने में कर सके। आखिर हम किस मिट्टी के बने हुए हैं? पिछले दंगों के बाद भी बल्कि अनेकों मौके ऐसे आए जहां इन एक्टर्स का असली रूप हमें देखने को मिला, किस प्रकार से ये देश के टुकड़े करने के लिए आगे रहते हैं और उसके बाद भी ये फिल्में बनाते हैं और हम देखते हैं और इनकी जेबें भरते हैं। क्या वो वक्त नहीं आ गया जब इन भांडों की फिल्मों को देखना छोड़ दे? अरे दिक्कत क्या है आपको? क्या लगता है इन लोगों की फिल्मों के अलावा दुनिया में फिल्में ही नहीं बनती क्या? साले दो कौड़ी के एक्टर हैं जिन्हें इनकी औकात नहीं दिखाओगे तो इनके माध्यम से हमारे पैसे हम पर ही दंगों के रूप में वापस आएंगे। लानत है यार। प्रण करो कि आज के बाद इन्हें पूरी तरह से बॉयकॉट किया जाएगा। ये वो लोग हैं जो रियल लाइफ में पर्दे पर आते हैं, लेकिन रियल लाइफ में ये इन दंगों के पीछे होते हैं। पर्दे के पीछे रहकर ये इस तरह के आंदोलन का हिस्सा होते हैं। आज लाल क़िले से तिरंगा झंडे पर अटैक कोई मामूली बात नहीं है और इस दृश्य का मजा ले रहे हैं हमारे पड़ोसी देश। क्या अपने देश को दुनिया के सामने शर्मसार करने के लिए आप सब इस नकली आंदोलन को अन्नदाता कहकर सपोर्ट कर रहे थे? ये लो आंदोलन का खेल देखो। अब मुट्ठी भर किसान भी इस आंदोलन में नहीं है। एक एक को पकड़ के इनका पिछवाड़ा लाल करके इनकी आइडेंटिटी चेक करो, इनका काम चेक करो तो पता चलेगा या तो ये बिचौलिया था या नया नया नेतागिरी का शौकीन होगा या फिर सुअर भास्कर और योगेंद्र यादव जैसे हिजड़े भी होंगे जिन्हें केवल तमाशा करने में मजा आता है ताकि थोड़ी पब्लिसिटी मिल जाए। आंदोलन के नाम पर दो महीने से दिल्ली में क्या हो रहा था? कौन से किसान है जो दो महीने तक अपनी खेत, जिन्हें सब अपनी मां भी कहते हैं, उससे अलग रह सकता है? और जो वाकई में किसान थे वो चले गए वापस अपने खेतों में। उसे जल्दी ही समझ में आ गया कि ये किसानों का आंदोलन तो रहा ही नहीं, ये तो अब कुछ और ही रूप ले चुका है। इसलिए असली किसान अपनी मां यानी अपने खेत में वापस चले गए। रह गए योगेंद्र यादव और टिकैत जैसे मौका परस्त लोग जिन्हें इस आंदोलन में देश का नुकसान करवाकर अपना काम निकलवाना था। ये वही टिकैत है ना जिसकी दो बार तो इलेक्शन में जमानत जब्त हो चुकी है। अब जिसे इसके खुद के इलाके के लोगों ने वोट नहीं दिया वो बना है इन किसानों का मसीहा लीडर।
और हाँ, जब बात खुलेगी ना तो सवाल सोनू सूद से भी पूछे जाएंगे, जो इस आंदोलन को खूब मजबूती दे रहा था ट्वीट कर करके। और जब हम तह में जाना शुरू करेंगे तो फिर बहुत कुछ बाहर आएगा। फिलहाल के लिए अगर सरकार अब भी इनके खिलाफ ठोस कदम नहीं उठाती है तो ये हम सब के लिए वाकई में चिंता का विषय बन सकता है। जय हिंद, वंदे मातरम।